नमस्कार, मैं doctor Gautam Banga, reconstructive urologist and andrologist, पिछले 11 साल से Delhi में कार्यरत हूँ। आज हम varicocele के बारे में बात करेंगे। सो, आखिर varicocele है क्या? varicocele जो नसें होती हैं, जो अंडकोश को जिस जो अंडकोश से खून हार्ट की तरफ लेके जाती हैं, ये उसकी खराबी होती है और जिसके कारण से उसके वाल्व ख़राब हो जाते हैं और उसमें खून जमा होने लग जाता है। ये समस्या पुरुषों में होती है और 15 साल से लेकर 60 से 65 साल तक के पुरुषों में ये समस्या पाई जा सकती है। तो इसके मुख्य लक्षण क्या होते हैं? varicocele क्योंकि नसों की खराबी है तो इसके कारण से जो अंडकोश है उसमें दर्द हो सकता है। अंडकोश का जो मुख्य काम कार्य है शुक्राणु बनाना, उसमें कमी आ सकती है। शुक्राणु की जो क्वालिटी है वो ख़राब हो सकती है और अगर लंबे समय तक varicocele रहता है तो अंडकोश का जो आकार है वो भी छोटा हो सकता है। कुछ पुरुषों में varicocele के साथ हार्मोन की कमी भी पाई गई है जो इसके इलाज के बाद वापस सही हो जाती है। सो, कोई मरीज़ हमारे पास अंडकोश की सूजन या अंडकोश में दर्द या शुक्राणु की कमी के साथ आता है तो हम उसमें शारीरिक जांच करते हैं और जो ये varicocele समस्या है ये शारीरिक जांच में ही 90 से पचानवे प्रतिशत लोगों में सही ढंग से पाई जा सकती है, देखा जा सकता है। कुछ पुरुषों में हमें अल्ट्रासाउंड भी कराना पड़ता है, जो कोई जो थोड़े से वज़न जिनका बड़ा होता है, जो ओबीस होते हैं, उनमें कई बार varicocele जांच में नहीं पता चलता और हमें अल्ट्रासाउंड से उस चीज़ को कंफर्म करना पड़ता है। अगर जिन पुरुषों में दर्द बना रहता है, छः से आठ महीने से ज़्यादा दर्द बना रहता है, अगर अंडकोश का आकार छोटा हो रहा होता है या हार्मोन की कमी है, या उनमें शुक्राणु की जो काउंट है वो कम है या शुक्राणु का जो प्रकार है वो ख़राब है, तो उन लोगों में हम surgery की सलाह देते हैं। varicocele की कई तरह की सर्जरीज होती हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल और विश्व में इस्तेमाल की जाती है वो माइक्रोसर्जिकल वेरिकोसिलेक्टमी है। सो, आखिर माइक्रोसर्जिकल वेरिकोसिलेक्टमी surgery है क्या? ये एक छोटे से इंसिजन और कट के द्वारा करी जाने वाली surgery है, जो लिंग के बाजू में करीब दो तीन सेंटीमीटर उसके लेटरल साइड पे एक छोटा सा चीरा या कट दिया जाता है और वहाँ से इन नसों को बाहर निकाला जाता है और फिर माइक्रोस्कोप की मदद से उसका सूक्ष्म तरीके से मुआयना किया जाता है और जो भी नसें ख़राब होती हैं, फूली हुई होती हैं, उनको उसी माइक्रोस्कोप के ज़रिए देखते हुए बांधा जाता है और ख़राब नसों को हटा दिया जाता है।
जो ये माइक्रोसर्जिकल वेरिकोसिलेक्टमी है, इसका सक्सेस रेट 90 से पचानवे प्रतिशत है और सर्जरी के बाद जो पुरुष होता है उसको दर्द में निवारण मिल जाता है। शुक्राणु की जो कमी है वो कई कई 40 से 50 परसेंट में बढ़ जाती है, बेहतर हो जाती है और जो मॉर्फोलॉजी है, जो प्रकार है, वो करीब 70 से अस्सी प्रतिशत लोगों में बेहतर हो जाता है। जो लिंग, जो अंडकोश, कई लोगों में जिनमें अंडकोश का आकार छोटा हो गया है वो वापस नहीं आ पाता, लेकिन उसमें और डिटोरेशन और ख़राबी होने के चांसेस ख़त्म हो जाते हैं। सो, uh, मेरी जो राय है, जो एडवाइस है एक andrologist की तरह है कि अगर आपके अंडकोश में सूजन महसूस हो रही है आपको, या वहाँ पे हमेशा दर्द बना रहता है, या अगर आप इनफर्टिलिटी या बांझपन के शिकार हैं और आपकी जो वीर्य की रिपोर्ट है उसमें शुक्राणु की कमी या शुक्राणु के प्रकार जो जो क्वालिटी है उसमें कमी बताई गई है, तो आप संकोच ना करें, तुरंत ही एक andrologist से जाके मिलें जो शारीरिक मुआयना करेगा आपका और साथ ही साथ अगर ज़रूरत पड़ेगी तो अल्ट्रासाउंड करके इस समस्या को डायग्नोस कर सकता है। और अगर आप में varicocele पाया जाता है तो इसके बहुत छोटे से सामान्य ऑपरेशन के द्वारा पूर्णतः ठीक किया जा सकता है और जो भी इसमें कारण जो प्रॉब्लम होती हैं वो सब ठीक हो जाती हैं। सो, मेरी ये कामना है कि आप हमेशा स्वस्थ रहें और आगे को भी कोई इस तरह से तकलीफ़ होती है तो आप एक andrologist से तुरंत संपर्क कर सकते हैं और इलाज पा सकते हैं।